इस्राइल ने कहा है कि हिजबुल्ला ने आज पाच्वी बार एंटी टैंक मिसाइल से हमला किया है गाजा पर चल रहा है इस्राइल की बंबारे के बीच अचानक युद का एपिसेंटर लिबनान की तरफ मूर चुका है अगले 24 घंटे में हालात इतने खतरनाक होने जा रहे हैं कि अमेरिका से लेकर रूस तक इस युद में शामिल हो सकते क्योंकि हिजबुल्ला ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये जिसका ओर्डर सीधा तेरान से आ रहा है पंद्रह अक्टूबर दो हजार देज हिजबुल्ला एक के बादे कई मिसाइल फायर करता है पहला हमला टावर ओड़ गया दूसरा हमला रेडार तबाव हो गया तीसरा हमला एक और अड़्डा तहस नहस हो गया यह जगह है लेबनन और एज्रैल के बॉर्डर पर शीबा फार्म्स का इलाखा दुनिया के सबसे खतरनाक बॉर्डर स्में से यह और यहां बने है इज्रैल के पांच बहुत ही खतरनाक अड़े अड़्डा नमबर एक अड़्डा नमबर दो अड़्डा नमबर तीन अड़्डा नमबर चार अड़्डा नमबर पांट यह जगह गोलान की पहाड़ियों के उत्तर में है और यहां पहाड़ों की उचाई पंदर सौ मीटर तक है नीचे लेबनन का इलाखा और यहीं से अटाक लाँच किया गया इस ग्रैफिक से समझ सकते हैं इस इलाखे की टोपोग्राफिय कौन कहां मौझूद है? कौन सा इलाखा किसके पास है? अब यहां क्या हुआ? बहुत गोर से देखेगा यहां लेबनन के इलाखे में हिजबुला का पूरा कंट्रोल है और उसने निकाली तीन बहुत ही खतरनाक एंटिटैंक मिसाइल और मल्टी बैरल रॉकेट रॉंचर यह मिसाइल इरान से सप्लाई की जाती रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबुला के पास बहुत बड़ा जखीरा है हिजबुला ने तीन तरह के अंटिटैंक गाइड़ मिसाइलें इस्तेमाल की यह हैं कॉर्नेट इसकी रेंज 5 किलोमीटर तक है यह रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देलाविया तयार कर चुका है और ऐसी बहुत सी मिसाइल अब हिजबुला के पास है दूसरी है बीजियम 71 टो एंटिटैंक गाइड़ मिसाइल रेंज है सारे 3 किलोमीटर यह अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसकी नकल इरान तयार कर रहा है और इसने हिजबुला को सप्लाई की है तीसरी है 85 कॉनकोर्स रेंज 4 किलोमीटर यह भी रूस ने बनाई है और अब इरान में यह तोसान नाम से तयार की जा रही है तीनो मिसाइल बहुत ही खातक है और जिस तरह से इन्होंने इसरेल के अट्रे उड़ाए है उससे यह बात साबित हो जाती है इस भुला का दावा है कि उसने यह हमला लेपनन में इसरेल के हमले के जबाब में किया इसरेल के हमले में एक पत्रकार की मौत होई है जबकि कई घायल हुए है इस वीडियो में देखा जा सकता है कि कुछ पत्रकार गायल हालत में है और पास ही एक गाड़ी जल रही है इसरेल पर इस हमले का आरूप लगा है अब लेपनन में इस मॉर्डर को लेकर इसरेल को लेकर बहुत गुस्सा फैल चुका है इसरेल के खिलाब बेरूत में लगातार प्रदर्शन हो रहे है इसी को देखते हुए अब हिजबुल्ला ने क्या किया है वो बहुत गौर से देखिएगा सबसे पहले इसरेल का अड़ा नमबर एक शतुला इलाके में बने इस अड़े पर हिजबुल्ला ने किया पहला हम्डा हिजबुल्ला ने कॉर्नेट मिसाइल से अटेक किया जो सीधा जाकर इसरेल का एक टावर उड़ा देती है हिजबुल्ला की ये रेंज देखकर इसरेल के कैम्प में खलबली सी मच गई क्योंकि निशाना भी बिल्कुल सटीक लगा और टावर पूरी तरह से दबाह हो गया इसके बाद टार्गिट बना इसराइल का अड़ा नमबर दो ये भी शतुला इलाके में है और यहां हेजबुल्ला ने किया दूसरा हमडा इस बार हेजबुल्ला ने वीजियम 71 टो एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल का इस्तिमाल किया अमेरिका में बनी ये मिसाइल इतनी सटीक है कि इसने ठीक रेडाय स्टेशन को तबाह किया ऐसा निशाना देखकर कोई भी दुश्मन डर जाएगा इसके बार टार्गेट बना इसरेयल का अड़ा नमबर थी ये भी शतुला इलाके के करीब है और यहां हेजबुल्ला ने किया तीसरा हमला इस बार हेजबुल्ला ने कॉंकोर्स एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल फायर की रूस की ये वायर गाइड़ेट मिसाइल भी इसरेयल के चिकाने को खत्म कर देती है इसके बाद चौथे और पांच्वे अड़े पर भी हजबुल्ला अपनी बाकी मिसाइलों और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर से हमला करता है और उनका भी वही हश्र होता है जो बाकी अड़नों का हुआ है हजबुल्ला का दावा है कि इन हमलों में इसरेयल को भारी नुकसान हुआ है और उसके कई सैमिक दिमारे गए हैं समझ लीजे कि इस वक्त इसरेयल और लेबनन के बॉर्डर पर आग लगी हुई है और ये सब कब युद्ध को दस गुना भड़ता सकते हैं इसके बारे में दुनिया में सिर्फ चार लोग जानते हैं पहले हैं इसरेयल के प्रधान मंत्री बैन्यमिन नीतन याहू दूसरे हैं इरान के राश्चबती इब्राहिम रईसी तीसरे हैं अमेरिका के राश्चबती जो बाइट है और चौते हैं यॉर्प से लेकर अमेरिका तक सब को हिला देने वाले रूस के राश्चबती व्लादे में रखोते हैं लेकिन इस वक्त सबसे ज़ादा एक्टिव एरान है इरान के विदेश मंतरी हुसेन अमीर अब्दल्ला हिया ने कहा है कि अगर इसराइल ने खाजा पर बंबारी नहीं रोकी तो हिजबॉला ने ऐसी तयारी की हुई है कि इसराइल में जलजला आजाएगा इरान के विदेश मंतरी ने 48 घंटे में वो कर दिखाया है जिसका तेल अवीब से लेकर वाशंटन डी सी तक खौफ फैला हुआ है इसराइल को लेकर इरान की वार डिप्लोमेसी इस स्वक्त युद्ध के कई फ्रंट खोल चुकी है साओधी अरब के क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सलमान से इरान के राश्रबती इब्राहिम रैसी की बादचीत के बाद 48 घंटे में इरान की विदेश मंत्री ने इराक का दोरा किया वहां के राश्रबती से मिले इरान की विदेश मंत्री ने सीरिया जाकर वहां के राश्रबती से मुलाखात की हुसायन अमीर अब्दुल्ला हियां फिर लिबनन गए और हेजबुल्ला की लीडर्शिप से मिले इसके बाद वो कतर है और वहां की विदेश मंत्री से मीटिंग करने के बाद हमाज की लीडर्शिप यानि इसमाईल हानिया से मुलाखाग की सवाल है कि क्या अन्तालीस घंटे के अंदर इरान और इसरेल के बीच बड़े युद्ध की तयारी हो चुकी है इसरेल ने भी लेबनन बॉर्डर पर हमले का वीडियो जारी करके बताया है कि वो हेजबुल्ला को छोड़ेगा नहीं लेकिन अपनी ताकत दिखाने के लिए हेजबुल्ला ने अपने वीडियो वाइरल करने शुरू कर दिये हैं हेजबुल्ला के इस वीडियो में बताया जा रहा है कि वो इसरेल पर हमले के लिए तयार है इस वीडियो में हेजबुल्ला का मेसेच साफिक कि उसका अटैक ऐसा होगा जो इसरेल रोक नहीं पाएगा इस वीडियो में हेजबुल्ला का मिलीशिया कमांडो अपरीशन की तरफ इशारा कर रहा है इस वीडियो में हेजबुल्ला बता रहा है कि उसके कमांडो मोटर साइकल पर आएंगे और इसरेल की सेना भागती हुई नजर आएगी हेजबुल्ला ने बहुत साफ साफ शब्दों में कह दिया है कि वो इसरेल पर हमला कर देगा अगर इसरेल की सेना फिलिस्तीन के खाजा में घुसी तो वो उत्तरी सीमा की तरफ से इसरेल पर चड़ाई कर देगा इसरेल और लेबनन के बीच करीब 130 किलोमीटर लंबा बॉर्डर है और यहां सेयुक्त राष्ट की शांती सेना तैनात रही है इसमें भारत की फौज भी शामिल है इस सुवक्त इसरेल को गाजा से ज्यादा इस बॉर्डर की टेंशन है क्योंकि अगर इसरेल गाजा में घुसा तो हिजबुल्ला उत्तर की तरफ से इसरेल पर हमला बोल देगा Hezbollah fighters fired an anti-tank missile towards Israeli troops. There was a short battle and the situation eventually calmed down. Afterwards Hezbollah sent drones into Israel and also fired surface-to-air missiles against an Israeli aircraft. All of those two attempts were successfully intercepted by the IDF but the situation on the northern border remains very tense and we are monitoring the activities of Hezbollah very closely with additional enhanced capabilities in the north prepared for any eventuality that may happen. दक्षन लेबनन और उत्तरे इसरेल के बीच जो border है वहाँ तनाव बहुत ज़्यादा है. यहाँ अफरात अफरी के बीच खामूशी है जो तूफान से पहले देखी जाती है. इसलिए यहाँ के लोगों को भी पता है कि बहुत जल्दी युद्ध का एपी सेंटर गाजा से निकल कर लेबनन तक पहुँच सकता है. यहाँ तैनाथ संयुक्त राश्र की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर हैं. लगातार पेट्रोलिंग हो रही है. इस्रेयल की सेना ने अपना गोला बारूत तयार रखा हुआ है. तोपों से जो गोले फायर किये जाएंगे वो पहले से ही रेडी मोड पर रखे गए हैं. इस्रेयल की रेजर्ब फोर्स भी आसपास के इलाखों में तैनाथ की जा रही है. ये हम भी गाड़िया हैं जो लगातार यहां तक पॉज पहुचाने में लगी हुई है. 2006 के बाद इस बॉर्डर पर इससे जादा तनाव नहीं देखा गया. और अब हिजबुल्ला की वानिंग के बाद सब की नजर इरान पर भी है. और उसके एक दोस्त सीरिया पर भी है. इस्राइल के गोलाम की पहाड़ियों पर भी टैन्क पहुचा दिये गए हैं. ये जगह सीरिया का हिस्सा था. लेकिन 1967 में युद्ध के बाद इस्राइल ने सीरिया के इस हिस्से को अपने में मिला लिया. और तभी से ये इस्राइल के कंट्रोल में है. देखा जाए तो इस वक्त पूरे पश्यमेश्या में युद्ध की चंगारी पहुच चुकी है. इस्राइल से लेकर घाजा और घाजा से निकली गया आग अब लेबनन पहुच चुकी है. चंगारी, सीरिया और इरान में भी नज़र आ रही है. इस वक्त अमेरिका का एक और एक्ट्राइब केरियर इस्राइल की सपोर्ट के लिए रवाना हो चुका है. पहले जेराल्ड पोस और आप आइजन हावर अमेरिका का आक्शन बता रहा है कि वो इरान और हजबुल्ला को हर हाल में लोकने वाला है. अमेरिका ने अपना दूसरा एक्ट्राइब केरियर तब भेजा है जब इरान ने दो टूक शब्दों में काए कि इसराइल ने गाजा पट्टी में हमले नहीं रोके तो वो भी युद्ध में उतरने के लिए तैयार है. इसराइल का इरादा बिलकुल ख्लियर है. हमास के हर आतंकी का नाश इरान का इरादा बिलकुल ख्लियर है. हमास के खात्मे को बचाने के लिए युद्ध में कूदना है. अमेरिका का इरादा बिलकुल ख्लियर है. इस्रेल को हेजबुल्ला से, हमास से और सबसे बड़े दुश्मन इरान से बचाना है मामला फस गया है इस्रेल, फिलिस्तीन, युद्ध का फंडा अब इरान और अमेरिका के गले में भी फसता जा रहा है अमेरिका ने अपना एक और एरक्राफ्ट करियर भूमद धिसागर में उतार दिया है आईजन हावर अमेरिका का दूसरा एरक्राफ्ट करियर है जो भूमद धिसागर पहुंचने बाला है इस सेयरक्राफ्ट करियर की डीटेल जानकर आप चौंक जाएंगे कि ये किस कदर का शक्तिशाली है लेकिन इस सेयरक्राफ्ट करियर की डीटेल में जाने से पहले जो बाइडन के भेजे इस युद्धपोत के भूमध धिसागर में उतरने की टाइमिंग समझ लीचे ये समझना बहुत जरूरी है क्योंकि रण भेरी बच गई है इरान और अमेरिका किसी भी वक्त एक दूसरे के खिलाफ मैदान में उतर सकते हैं USS Dritt D. Eisenhower, CVN 69 अमेरिका ने इसरेल के सपोर्ट के लिए तब भेजा है जब इरान ने इसरेल को खुली धमकी दी है युद में कूदने की धमकी इरान ने कहा है कि इसरेल गाजा पटी पर ततकाल हमले बंद करे वरना वो हमास के सपोर्ट में मैदान में उतरेगा बर असास दर कम अज़ वागियत मुगावमत बे जनायतकारान जन्गी वहामियान आन्हा दर मन्तक खुश्दार मीदाम के ता दीर नशदे जनायात जन्गी रज़ीम कुदक कुदकुच जहली दर इसराईल अलेह शहर्वंदान व गेरन नज़ामियान दर गजज़ फुरन मतवगिफ शवद शायद साथ दीगर खेली तीर बाशनाया लबनन में हिजबुल्ला को इरान का समर्थन हसिल है और यही हिजबुल्ला जब गाज़ा पट्टी से हमास ने इसरेल पर हमला किया तो दूसरी और से इसने भी इसरेल के खिलाफ रॉकेट डागने शुरू करती है हिजबुल्ला ने दावा किया है कि उसके लड़ाकों ने विवादित ख्षेत्र में पाँच इसरेली आउटपूस्ट पर हमले किया है तो इस सुवक्त इसरेल चारू तरफ से घिरा हुआ दिख रहा है अमेरिका का मदद के लिए पहुचना भी तैमाना जा रहा था आपको आगे दिखाएंगे कि इसरेल के सपोर्ट में अमेरिका ने सिर्फ समंदर में युद्पूत नहीं होता रहे है बलकि आसमान में भी पहरा कैसे सब्च कर दिया है लेकिन उससे तहले एरान के विदाईश मंदरी का एक और वक्त तब दिसुन लीजे क्योंकि एरान क्या करने जा रहा है एरान की इसी बोली वानी का रियाक्शन भूम अधिसागर में दिख रहा है जब अमेरिका के दो एरक्राफ्ट करियर एजरेल के खिलाफ किसी भी हमले का मोतोर जवाब देने के लिए लगभग तयार खड़े है जेराल फोर्ड पहुँच चुका है और आईजन हावर पहुँच रहा है आईजन हावर स्ट्राइक किस्म का युद्धपोत है जो परमाणू हत्यार अत्याधुनिक फाइटर जेट और रेडार सिस्टम से लैस है अमेरिका के इसके जरिये हिजबुल्ला या इरान को चेताने की कोशिश है अमेरिका इसरेल की यारी की कहानी भी बहुत दिल्चस्प है लेकिन उसकी डीटेल आगे क्योंकि दुनिया भर के एक्सपर्ट को इस वक्त चिंता सता रही है कि रूस योक्रेन युद्ध में एक देश ही परमाणू शक्ती संपन्न है फिलिस्तीन इसरेल युद्ध में तो कई परमाणू शक्ती संपन्न देश एक साथ टकरा सकते हैं उसके बाद क्या होगा मन्थन जारी है यूएन खुला है यूरोपियन यूनियन विचार कर रहा है इरान अमेरिका का आमना सामना टालने की तैयारी शुरू हो चुकी है लेकिन इस बीच इरान से लेकर लेबनन तक खॉल रहा है इस समय यूद्ध पोट जिराड फोड पहले से ही पुर्वी भूमदे सागर की निगरानी कर रहा है और अब एक और महाशक्ति साली यूद्ध पोट इसराइल की सपोर्ट के लिए अमेरिका की तरप से आ रहा है अमेरिका को भी ये असपस्ट हो चुका है कि अगर इसराइल के पच्च में खड़े नहीं हुए तो इरान हमास और हिजबुला के बल पे इसराइल को कमजोर कर सकता है अमेरिका खुल कर फ्रंट पर खेल रहा है और इरान की राशोपती इब्राहिम रईसी भी पीछे नहीं है कहा जा रहा है कि अमेरिका इसराइल और सौधी अरब के बीच दोस्ताना संबंध स्थापित कर इरान को अलग थलग करना चाहता था इरान इस वक्त जिस हमास के समर्थन में उतरा है उसकी आवाज बंद करना चाहता था लेकिन इस बीच इरान ने खेल खत्म कर दिया युद्ध रोकने के लिए अमेरिका ने दूसरा युद्ध पोत भेजने का फैसला किया है। अमेरिका ने इसराइल भेजे हैं। भूम अदिसागर में उनकी तैनाती युद्ध वाली कहानी ही बया करती है। प्रती घंटा है। आई जनावर पर एडवांस फाइटर तैनात हैं। इस पर 56 फाइटर जेट और हेलिकॉप्टर तैनात किये जा सकते हैं। ये इसकी श्रमता है। इसी के साथ में ये वही वार्शिप है जिसने खारी युद्ध में एहम भूमिका निभाई थी। आई जनावर में 1977 से अमेरिका नौसे नामे हैं तो आप समझ गए होंगे कि कितना महत्पून है ये एक्राफ्ट केरियर जो अमेरिका की ओर से भेजा गया है। अमेरिका के पास दुनिया का सबसे शक्तिशाली नौसेनिक बेडा है। अमेरिका इसकी ताकत का एसास पूरी दुनिया को कराता रहा है। अमेरिका अपनी हैसित दिखा रहा है। 70 मीटर उचा है। इस तरह इसकी उचाई दिल्ली के कुतम मिनार की 73 मीटर से उचाई से भी ज्यादा है। इसकी शमता एक लाग टन से भी ज्यादा बताई जाती है। इस पर एक साथ 70 फाइटर जेट ले जाने में ये सक्षम है। इसकी रफ्तार है 56 किलोमीटर प्रती घंटा। इसे चलाने के लिए 4509 सेनिक तैनात कर दिये गए है। एरक्राफ्ट करियर आइजनहावर और जेराल फोर्ट दोनों वार्शिप परमानुक शक्ती से संचाली थे। और क्षत्र में किसी भी प्रमुक शक्ती से मुकाबला करने के लिए भूमी पर हमला करने वाली मिसाईलों और F-18 लड़ाकों विमानों में सैन्य शक्ती रखते हैं। अमेरिका के रक्षामंत्री लॉयंट आस्टिन ने कहा है कि स्ट्राइक ग्रुप को आदेश दिया है कि वो भूमध इसागर में उत्तर में अपनी पोजिशन ले ताके इस युद्ध को बढ़ने से रोका जा सके। इसरेल युद्ध नहीं फैलने से रोकने की बातों के बीच समंदर और आकाश दोनों में सुपर एक्टिव है। इसरेल घाजा को मिट्टी में मिला रहा है और अमेरिका समंदर और आस्वान से उसके निकरानी कर रहा है। समंदर में इसरेल को अमेरिका का सपोर्ट देखा। अब आस्मान में देखिए। अमेरिकी बल के स्थिती में वृद्धी इसरेल की सुरक्षा के लिए सन्युक्त राज्य अमेरिका की द्रिन प्रतिबद्धता और इस युद्ध को बढ़ाने की कोशिश करने वाले किसी भी राज्य या गैर राज्य को रोकने के हमारे संकल्प का संकेत है। इस्राइल कहां जाकर रुकेगा और अमेरिका इरान या हिजबुल्ला को कब तक रोख पाने में कामयाब होगा इस पर फिल्हाल मंधा नहीं किया जा सकता है क्योंकि कम से कम अभी तो कोई पक्ष रोखने वाला नहीं देख रहा है इरान और अमेरिका के हित इस्राइल और फिलिस्तीन के मुद्दे पर आकर अटक गया है अमेरिका के प्रतिबन से बुखलाया इरान चाहता है कि वो अमेरिका को अपनी ताकत का एहसास करा है जिसके पास परमानू बंभी है और बेहतरीन जोन भी इरान को ये भी लगता है कि अगर वो इस युद में कुदता है तो अरब देशों के अलावा चीन और रूस भी उसका साथ देंगे ये सही है कि इरान अमेरिका से टक्राया तो जंग होगे वो रूस योकरेन महा युद से भी बड़ा विनाशर और मौतों आली होगी लेकिन इसके बीच का सच है कि दूनों युद भड़कार हैं इरान, हमास या हिजबुल्ला का साथ नहीं छोड़ सकता तो अमेरिका भी इस्रेल को धोखा नहीं दे सकता अभी उसके दो युद पोथी समंदर में उतरे हैं जरूरत पड़ी तो अमेरिका भूमध इसागर को अपनी नौस्यानिक शक्ती से मत देगा लेकिन समस्या ये है कि इरान अपना पर्माणो बम लेकर सिर्फ इतराता रहेगा या इस्रेल के अंत के लिए इरान के राश्वपते इबराहिम रईसी भी कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं आपको बताएंगे या पिर चीन ने कौन सा कदम उठाया है जो इस्राइल को पीछे हटने पर मजबूर कर सकता है खाजा का समीनी महायुत छेरने बाला है करीब 3.500 पर किलोमेटर लंबी पट्टी अब फूमी पट्टी बनने वाली है और इसी लिए इस्रेल के प्रधान मंत्री बॉलेट प्रूप कवच पहन कर खुद आर्मी के कैंप में पहुँच गया है नीतर याहू इस्रेल के सैनिकों से मिले कमांडर से मिले और उनसे कहा कि युद्ध की तैयारी पूरी कर लो महा समर का वक्त आ गया है अब अगले चरण में गाजा पट्टी के अंदर फुसकर हमास को चुन चुन कर मारने की बारी आ गई है हमास के ऐसी वक्त में इस्रेल से पंगा लिया है जब इस्रेल में पिलिस्तिनों के लिए सबसे जादा खतरनाक शप्रधान मंत्री के रूप में काम कर रहा है और यही इस वक्त नजर भी आ रहा है फिलिस्तिन और अरब देशों के अख़बार घाजा पट्टी की जो खबरें चाप रहे हैं उसके मताबिक अब तक घाजा पट्टी के अंदर करीब धाई हजार से जादा लोग मर चुके हैं गाजा पट्टी के अंदर अब तक साथ सो से जादा बच्चे मर चुके हैं, साथे चार सो से जादा महिलाएं मर चुके हैं, कई अर्बी भाषा के अपबार दावा कर रहे हैं कि जितने लोग भे गाजा पट्टी के अंदर माने जा रहे हैं, उनमें से 66 प्रतिशत महिलाएं गाज़ा पट्टी के हालात इस वक्त ये हैं कि गाज़ा पट्टी के अंदर 35,000 परिस्तिनी सिर्फ एक अस्पताल अल-शपा में शरण दिये हुए है और उन्हें उमीद है कि इस्रेल यहां पर एयर बॉमी नहीं करेगा क्योंकि यह एक अस्पताल है लेकिन अगर यहां भी हमास ने अपना अट्टा बना लिया तो फिर क्या होगा? यह इस्रेल ही तै करेगा फिलहा यूक्रेन को बंबारी करके और मिसाइलों पर मिसाइले वर्सा कर लगु लुहान करने वाले पुत्र घाजा पट्टी के दर्द से तड़ रहे है साथ अक्टूबर को जब इस्रेल पर हमास ने आतंकवादी हमला किया था करीब अन्तालीस घंटे तक पोथन चुपी साथे रहे हैं उनका कोई वायान सामने नहीं आठ लेकिन हमने के दो दिन बाद पोथन ने बेहदर अनमेती खमला करते हुए अमेरिका पर के निशाना साथ कि अमेरिका के मिडिल इस्ट पॉलिसी पेल हो गई है कोजお के लिए इवस्टाइने के गई अיुल الب nutrition care करीद month को याचа वी की नहीं पीर नहीं है लिए बेह już जल शहीं है कि अबंजिने ब extensive training का इन पुने वल्ज़嫁दका फ Concept कि बहीन अ बहुचिल आपने जाप्रवी कैद चेए इस्राइल और हमास के स्यूद में एक बड़ा सीक्रेट किरदार रूस का भी है इस्राइल और हमास के स्यूद से रूस को फायदा ही हुआ है एक तरफ साथी अरब और इस्राइल के बीच सम्झोता खटाई में पड़ गया है तो दूसरी तरफ अरब के इस्लामिक देशों में अमेरिका के खिलाब नफरत भड़ा कुठी है लेबनन में हजारों लोग सटकों पर उतर कर इस्राइल के खिलाब नारे लगा रहे है जॉर्डन में सत्तर हजार लोग अमान में उस वक्त सटकों पर उतर आए जब अमेरिका के विदेश मंत्री अंटनी ब्लिंकन जॉर्डन में ही मौचूद थे इसी तरह तुर्की में भी जम कर विरोध प्रदर्शन हुए है इजिप्ट में भी ये आग सुलकी हुई है और इसलिए अमेरिका के विदेश मंत्री को मेहनत करनी पड़ रही है जरूर गलत है लेकिन घाजा पट्टी पर अंधा धुन्द बंबारी भी गलत है इस बत सबकी नजर इसराइल की आर्मी से ज्यादा उसकी एफोस पट्टी की है इसराइल ने पिछले कुछ वर्ष्टों में ऐसे फाइटर जेट अपनी बायू सेना में शामिल किये है 12 खंटे 18 खंटे 24 खंटे 36 खंटे 48 खंटे इसराइल ने गाजा को कितने घंटे में फत्र करने का प्लैन तयार किया है इसराइल के मताबिक अगले 48 खंटे हमास पर बहुत भारी है क्योंकि हमास का सर्वनाश करने के लिए इसराइल ने अपने शक्तिशाली लड़ाको बिमानों को जंग में उतार दिया है घंटार की तबाही की जो तज़्वीरे सामने आ रही है उससे ये बात शीशे की तरह साफ हो गई है कि इसराइल के लड़ाको बिमानों ने घंटार का सर्वनाश शुरू कर दिया है हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर एइ हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर दो हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर ती हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर चाप हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर पांच ये पांच वीडियो तो बस बांगी है इस्राइल के लड़ाको विमान लगातार गाजा पर कहर वर पा रही है हमास से इंतगाम के लिए इस्राइल ने अपने ताकत वर लड़ाको विमानों को जंग में उतार दिया है हमास के लड़ाकों को धेर करने के लिए इस्राइल के फाइटर जेट पूरी तरह एक्शन मोड में है इस्राइल के एर स्ट्राइक से गाजा का बुरा हाल है इस्राइल के लड़ाकों विमान अपनी पूरी ताकत से हमास पर बड़े बड़े हमले कर रहे हैं हमलों से कई मंसेलों की इमारते हैं ताश के पत्कों की तरह बिखर रही हैं। उची-उची इमारतों के मलबे में बदलने में देर नहीं लग रहा है। इसरायल एरफोर्स के मताबिक पिछले 20 घंटों में 2400 से अधिक हमास के चेकानों पर एरस्ट्राइक की गई है। इस एरस्ट्राइक में इसरायल के तरब से 2000 टन बम गिराए गए हैं। वैसे तो इसरायल के एरफोर्स के पास जंगी हवाई जहाजों का बहुत बड़ा बेड़ा है। लेकिन उसका सबसे शक्तिशाली लड़ाको विमान F-16 IS है। जो F-16 का इसरायली मॉडल है। इसरायल की वायूसेना 2000 से ही इन लड़ाको विमानों का इस्तिमाल कर रही है। इन 23 वर्सों में इसरायल की पाइलट को F-16 से दुश्मन देश को मलबे में बदलने की महारत हासिल कर ली है। F-16 की गिनती दुनिया के सबसे सुरक्षित और भरोसे मन लड़ाको विमानों में होती है। दावा किया जाता है कि अमेरिका में बना F-16 लड़ाको विमान अगर अपने पर आ जाए तो किसी भी लड़ाई का रुख मोड सकता है। F-16 के इसरायली मॉडल में इसरायल के दुश्मनों को ध्यान रखकर कुछ खास बदलाव किये गए हैं वो हम आपको बताते हैं। ये दुश्मन का सपाया कर सकता है। इसरायल का ये लड़ाको विमान पचास हजार फीट तक की उचाई पर जाने के लिए सक्षम है। F-16 सेंगल एंजिन वाला मल्टी रोल लड़ाको विमान है। यानि ये किसी भी तरह के ऑपरेशन में काम कर सकता है। दिन हो या फिर रात, गर्मी हो या फिर बरसाथ। अमेरिका से इसरायल को मिला ये खास लड़ाको विमान किसी भी मौसम में बम और मिसाईलों से हमला कर सकता है। इसरायल 600 से अधिक लड़ाको विमानों से हमले कर रहा है। साथ ही साथ 300 रॉकेट लॉंचरों से घाजा पर बारूद की बरसाथ हो रही है। जंग के लिहाद से F-16 फाइटर जेट को एक विश्वा सनी और ताकतवर विमान माना जाता है। यही वज़े है कि घाजा के खिलाब फवाई हमले में इसरायल की एरफोर्स का बलड़ा बहुत भारी है। F-16 फाइटर जेट की लंबाई 49 फीट, 5 इंच और चौड़ाई 32 फीट, 8 इंच है। यह Advanced Radar System से लह से इस लड़ाको विमान का वजन 9.2 टन है और यह एक बार में 21.6 टन वजन लेकर ओड़ सकता है। ऐसा पहली बार में ही है जब इसरायल के लड़ाको विमानों ने रण भूमी में अपनी ताकत दिखाई है। इससे भी पहले दुनिया इजरायल के लड़ाको विमानों का लोगा मान चुकी है। 1956 से लेकर अभी तक कैसे इजरायल के लड़ाको विमानों ने अपना युद्ध कौशल दिखाया है। इसे आगे बताएंगे भी और दिखाएंगे भी। लेकिन उससे पहले अभी इस्राइल के अरफोर्स के सामने कितनी बड़ी चुनौती है इसे समझना सरूरी है फिलिस्तीन के साथ जंग में इस्राइल के लड़ाको विमानों का सामना इरान के फाइटर जेट से हो सकता है इस्रेल के लड़ाको विमानों को जबाब देने के लिए सीरिया के जंगी जहाज भी सामने आ सकते हैं साथ ही अगर युद्ध आगे बढ़ गया तो मिसर के लड़ाको विमान भी इस्रेल से लोहा लेने आस्मान में मोचा समाल सकते हैं कहते हैं लड़ाकों विमान किसी भी युद्ध का रुख बदल देते हैं अगर फाइटर जिट बारूद बरसाना शुरू करते हैं तो दुश्मन देश के लिए सबसे बड़े सिर्दर्द साबित होते हैं युद्ध की भाषा में कहा भी जाता है कि चाहे जंग का तरीका कितना भी क्यों न बदल जा युद्ध में बढ़त लेने के लिए लड़ाकों विमान सबसे कारगर साबित होते हैं इसरैल के पास कुल 601 लड़ाकों विमान है जिसमें सबसे अधिक 175 F-16 फाइटिंग फालकन लड़ाकों विमान है इसके अलाबा 84 F-15 ईगल बिमान है 25 F-15 स्ट्राइक ईगल लड़ाकों विमान है इसके साथ ही ऐसरैल के एरफोर्स के पास F-35 लाइटनिंग लड़ाकों विमानों की तादाद 49 है इसके अलाबा 75 नए F-35 लाइटनिंग विमानों का एजरेल ने ओर्डर दे रखा है F-16 फालकन को दोनिया के भरोसे मन फाइटर जेट्स में से एक माना जाता है यही वज़ा है कि एजरेल के होसले बुलंद है इसरेल की वायुसेना इन विमानों से घाजा में लगातार बम बरसा रही है मिसाइलों से हमास के ठेकानों को निशाना बना रही है घाजा की धर्ती पर आई गे बारूदी तबाही इसकी गवाही भी दे रही है इससे पहले भी इस्राइल की वायुसेना जंग में अपनी थाकत का मुझाहिरा कर चुकी है। इससे पहले भी इस्राइल की वायुसेना जंग में अपनी थाकत का मुझाहिरा कर चुकी है।